देवी मैना अपने नाती को बुलाईए जिससे हम वेधी प्रारंब कर सके तो अब वो दुष्ट मेरे समक्ष तो आएगा ये इतना समय क्यों लगरा इस विदी में ये इतना समय क्यों लगरा इस विदी में लगरा इस विदी में लगरा इस विदी में ये इतना समय क्यों लगरा इस विदी में लगरा इस विदी में लगरा इस विदी में ये इतना समय क्यों लगरा इस विदी में लगरा इस विदी में प्र Mü binding एन राया धं भी ही हर स्पारिक कि अपतना दलो था कि अप्रॉर जब मार्मी कम nodig प्रॉबाराँ जरी सतते कि अप्रेक जारी के अले सब कि अजाद। わかaking dollo tharta में िम्यूए यह भी में पंड़े पार रहा हुँ इस परश्ट में देखपा रहा हूं इस पालक को में एक बार देरी द्रिश्टी तो खड़े इस बालक पर ये दिखाई तो दे मुझे ये है वो पालक ये तो इतना चोटा और दुर्बल है मैं विर्थ चिन्ता कर रहा था सभी देव का है यहां आप सभी को मेरा प्रणाम कल्यां हो प्रणाम मामा जी विश्णु देव मामी जी देवी लक्ष्मी कल्यां हो पुपा जी ब्रह्म देव बुवा जी डेवी सरस्वती आपको भी प्रणाम आप सभी अतीतिगर यहां मुझे आशिर्वात देने आए यह मेरा परमसौ भाग्य है देवराज इंद्र भी है आपको भी मेरा प्रणाम जैसे पुष्ट की सुन्दर्ता कोई हर नहीं सकता वैसे ही कांटों को कोई सुन्दर्ता कैसे दे सकता है करेंगे संसखार होगा बालक की बुआ उससे काजर लगाएगे फिलन डूंता डूंता रश्याओ cur summary अब बालक का नाम करन होगा अरे अरे उससे पूर मुझे नेक लेना है बालक के पिता से देवी क्या अब हम नाम करन की विधी प्रादम कर सकते हैं? मेरे पुत्र को नाम प्राप्थ होगा अम अगने स्वाहा अम अगने स्वाहा अम अगने स्वाहा अम प्रजापत्ये स्वाहा अम प्रजापत्ये स्वाहा अम भूरगने स्वाहा अम भूरगने स्वाहा अम भूरगने स्वाहा बालक की कुंडली प्रेस्टु की जाए कुंडली? एक बार किसी ब्रकार ये बालक मेरे हाथ लग जाए फिर मैं अपने प्राणों के संकट से मुक्त हो जाओंगा प्रेटी बालक में लगने स्वाओंगा कर दो से मुक्त हो जाए बालक में अम भूरगने स्वाह लगने स्वाह पारवदी नंदन का क्या नाम है? अब ब्रह्मदेव वो अक्षार देवी सरस्वदी को पताएंगे? मेरे पुत्र के नाम का प्रथम अक्षर है? और अब महादेव हमारे पुत्र को इस अक्षर से प्रारव होने वाला नाम देंगे द्वासो मेना दी त्रेपाम भूर्भु वस्वह सुप्रजा प्रजा भिह स्याथम सुवीरो वीरह सुपोश पोशेह ओम को सिकत्मो स्येशो स्यम्रितो सि आहस्पत्यम्मा संप्रविष्ग जानन śण कर्क्रावन कुर्द प्रेविच जानन गजानन गजानन गजाने, गजाने, गजाने गजानाँ तुम गजानन हो गजानन ए बालक दमायुश्मान वर्जस्वी तेजस्वी श्रीमान भूया भिन भिन स्थानों पर जाकर बालक के नाम की खोशना कर दो जिससे सभी को महादेव और देवी पारवती के पुत्र का नाम ग्याद हो जाए आप सबको मेरा प्रणाम अब विद्या संपन्न हो चुकी हम देवताव को यहांसे प्रस्थान करना चाहिए तो यहां रहकर कोई लाब नहीं है इस बालक का तो मैं अभी यहीं अंत कर सकता हूँ बस एक बार यह मुझे अकिला तो मिल जाए इस प्रसंता की घड़ी में आप सभी हमारे साथ यहां उपस्तित हुए धन्यवाद स्वरू मैं स्वयम आप सभी का मुख लड़ू से मीधा करवाऊंगी वर्था दौर विलम होगा अमारे प्रस्थान में लड़ू बहुत सुन्दर ना मिला है बालक को आहां गर्यानंद सुन्ने में भी कितना अच्छा है मुख तो अवशन नीटा होना चाहिए इतने आनंद की बाद जो है आहां आज है इतने आनंद का उसा है भोग के कारण मेरा उदर अब ऐसी द्वनी उत्पन कर रहा है मुझे भोजन चाहिए मा मा की धर गई इतने सारी स्वादिश्ट पर इन्हें ही खालेता हूं अब ये बाला गेका की कहा जा रहा है कर दो हम्, अब मैं इमें खाऊंगा अरे, ये किसकी परचाई है बेवी पारवती, हर्शियो लास के इस हाता वरण में आप हमें में भूल जाएगा गजनन को नाम मिलने की प्रसंता में हमारा मुपने बेठा करवाईए ये कौन है? ये दुर्बल ही होगा महादेव और देवी पारवती का गुसरा पुत्र तुम्हारा काल बनकर प्रकट होगा आप वे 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 तुछ बालत से बालत से भी धोकर ठरल भू आपमालत कर पुचित कहती थी पुडिया सिंगे का व्यर्थी चिंतित्था मैंसे लेकर पल भर मैं मिटा दूगा मैंसे एक बार किसी प्रकार ये बालक मेरे हाथ लग जाए फिर मैं अपने प्राणों के संकट से मुक्त हो जाऊँगा कौन है आप और मुझे ऐसा क्यों प्रतीत हो रहा है जैसे आपके वर में अनेको विचार आकार ले रहे हो मुझे देखकर तुमारी मृत्य हो मैं ये तुम्हें अभी ग्याद हो ही जाएगा किन्तो उसके पूर्म तुम्हें यहां से हटाने का उपाई दोनना होगा मुझे कौन हो सकते हैं ये मिल गया मुझे उपाई इस बालक के ध्यान को भटकाने का ओ तो आपकी वीद्रिष्टी इन्ही फलों पर है देखी ना कितने फल है यहां किन्तो चुनाव करना कितना कठिन हो रहा है मेरे मन में बस यही विचार आपस में संगर्ष कर रहे है कि मैं लाल फल चुनू यहारा अब क्या करना है उसका निर्णय तो लेना ही होगा ना पर मैं निर्णय ले चुका हो मोर्क बालक किन्तो तुम्हें कुछ भी चुनने की छोट नहीं दोंगा मैं मेरे आदेश का पालन करोगे और हरा फल उठाओगे हरा फल मेरे जीवन में मेरे जीवन में पालक इसका तो एक ही परिडाम है मेरे हाथो तुम्हारी वृत्यों चलो उठाओ हरा फल और चलो मेरे साथ उठाओ शेग्रित दीवी पार्वती किसका स्वर्थ है किसने पुकारा मुझे दीवी बजनी शनी देव शनी देव ने पुना यहां आने का साहस कैसे किया था। खेर जाहिए, किसी को भी बीतो जानी की अनुमती नहीं है मुझे मेरा बुट्र बुणा चाहिए विशीश मेरे त्रिशूल के परहार से भस्म हो है और मेरे त्रिशूल से भस्म होकर कोई बुणा जीवित नहीं हो सकता संकोच का कोई स्थान नहीं है अब तुमें वही फल उठाना होगा जिसका चैन मैं कर चुका हूँ उठाओ हरा फल उठाओ बालक प्रतीत होता है अब ये बालक बूरताया मेरे वाश में है अब इसे मैं कि मुझे बताया ही नहीं कि आप कौन है ये तो मुझे से प्रश्न पूछ रहा है अर्थात इसका मन मेरे नियंत्रण में नहीं अच्छा बताये ना आपको अवश्य मेरे नामकरण के उससों में भागले ने आये होंगे है ना आपके यहां आने के लिए धन्यवाद देखे ना मैंने तो अपना फल्चुम लिया किन्तू उसका क्या लाग किन्तू जब तक मुझे मा अनुमती नहीं देती तब तक मैं कैसे कुछ खा सकता हूँ इसे दुर्बल मानकर इसकी शक्ति को कम आखने की भूल तो नहीं कर बैठा मैं इस पर तो मेरी सम्मोख शक्ति का कोई प्रभाव नहीं हो रहा है माता मुझे से बहुत वरी भूल हुई थी मुझे शमा कर दीजिए बड़ी कधिनाई से मैं यहां आपके समक्ष आकर शमा मांगने का साहद जुटा पाया हूं माते मुझे शमा कर दीजिए आपने तो मुझे उसी रात्री दंडिक कर दिया था माते जिसके कारण आज तक मेरा पाफ पीड़ा से ग्रस्त रहता है माता है हां माता का अज़दे तो अत्त विशाल होता है अपने संटान की अनेग भूलो को भी शमा कर देता है तो आज अपने पुत्र के नाम करन संसकार के दिवस क्या आप मुझे शमादा नहीं देंगी माते